लडाप में COVID के कल हमें 18 सैंपल्स मिले हैं, जिसमें से 15 कारगिल के थे और 3 लेके थे ते 18 जो सैंपल्स हैं वो सभी नेगटिव आये हैं पूर्व में लदाक में तेरा positive cases थे जिसमें से कि दो जो हमारे मरीज थे उनके आखरी में बेजे गए दोनों जो samples नेगटिव आए हैं उसलिए उनको हम लोग negative मानते हुए precautionary तोर पर हम लोगो उनको अभी भी quarantine करेंगे पर technically वो negative हो गए हैं और उनको हमने main जो यहाँ district hospital है है वहाँ से हटाकर quarantine center है वहाँ shift कर दिया है तीस हमारे samples है उनका result अभी आना शेश है और संभवता वो दो-तिन दिन में आ जागा पर हम लोग हर रोज हम samples बेशते हैं तो यह figure कभी zero तो नहीं होगा बट अभी फिलाल हमारा तीस samples अभी आना शेश है कोविट 19 की जो विवस्ता है उसको थोड़ा और सक्त करते हुए डिविजनल कमिशनर जो की सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट भी है उन्होंने कल एक order जारी किया है जिसके अंत्रगत दोनु जिलों में ले और कार्गिल में public transport को indefinite समय के लिए उन्हो सारे बसे जो प्राविट बसे से स्वाराश महाँदा चलते थे और एसा टिसी के जो बसे से वो अब कुछ दिनों के लिए नहीं चलेंगे सेंपल के लिए हम लोगों ने कल रात को ही पुरी विवस्ता कर लिए एर इंडिया का अभी एक चाटड़ फ्लाइट आता है एक वो हमारे पास option है अधर्वास हमारे पास एर-फोस का भी option है तो हमें हमें कोई problem नहीं होगी हमारे पुरी विवस्ता है उसके लिए